Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore. Welcome in GATE Wallah platform. I hope so guys कि आप सबकी तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही होगी और आप लोग फुल डेडिकेशन के साथ अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर रहे होंगे। गाइस आप सबको पता है आप लोगों के लिए कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी अपडेट, कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आती है तो टाइमली बेसिस पर उसकी अपडेट आपको मिल जाती है gate wallah के प्लेटफॉर्म पर। और गाइस आप सबको पता है कि अब 2023 जो है वो एंड होने वाला है और 2024 स्टार्ट होने वाला है और आप में से कई सारे बच्चे जो है वो अभी प्रिपरेशन मोड में होंगे, तो उनका ये भी जानना बहुत जरूरी है कि 2024 में ऐसे कौन कौन से एग्जामिनेशंस हो सकते हैं सर जहां पे हम अपना करियर बना पाएं। तो गाइज आज उन्हीं सवालों का जवाब मिलेगा। जो भी आपके पास्ट कुछ अगर आप ईयर्स को देखो उसमें जो एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुए थे उसके बिहाफ पर हम लोग ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि 2024 में कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन के वैकेंसीज निकलने के चांसेस रहेंगे, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन में एग्जाम होने के चांसेस रहेंगे। बाकी और भी जो है बहुत सारे नोटिफिकेशंस आते हैं, बट जो मेजर रिक्रूटमेंट होगी वो सब मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो गाइस सबसे पहले अगर हम देखें गाइस आप सबको पता है सबसे इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन जो आपके लिए है वो है gate exam, क्योंकि अगर आप gate exam की प्रिपरेशन करते हैं तो आपके पास डेफिनेटली गाइस gate को क्लियर करने के बाद मल्टीपल PSUs में आपके पास करियर बनाने का मौका होता है। आपके पास आईआईटी, एनआईटी या फिर कोई जो कॉलेजेस होते हैं वहां पे जाके मास्टर्स करने का विद स्टाइपेंड के साथ वो मौका होता है, पीएचडी करने का मौका होता है विद फेलोशिप के साथ। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो गाइस बहुत सारे जो स्टेट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो भी gate से लेते हैं। बहुत सारे अदर मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री में भी जॉब निकलती है, जैसे आईबी हो गया, आईबीएससीआईओ की अभी रिसेंटली वैकेंसी आई थी टेक्निकल में, उसमें भी gate से हो गया। तो बहुत सारी रिक्रूटमेंट इस एग्जाम पे डिपेंड होती है। gate exam खाली gate exam नहीं है, इससे आपके पास मल्टीपल करियर अपॉर्चुनिटी खुलती है। इवन आप देखेंगे तो आईआईएम में जाके भी आप पीएचडी वगैरह कर सकते हैं विद अच्छे स्टाइपेंड के साथ। तो मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज आपके पास अवेलेबल होती है अगर आप gate एग्जामिनेशन को क्लियर करते हो। आप सबको पता है फेब में इसका एग्जाम आपका होने वाला है, तो सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम आपके लिए जो है सबसे फर्स्ट वो gate है। उसके बाद आप सबको पता है engineering सर्विसेज का प्रिलिमिनरी और मेंस और बाकी इसके राउंड होंगे। तो engineering सर्विसेज भी एक काफी बड़ा एग्जामिनेशन है जिसमें आपको ग्रुप ए की गेजेटेड पोस्ट मिलती है, तो यहाँ पर भी काफी अच्छा चांस आपके लिए रहता है। तो दो सबसे मेजर एग्जामिनेशन के बारे में तो मैक्सिमम स्टूडेंट जानते ही होंगे। उसके अलावा अगर आप देखेंगे गाइज सीजीपीडीटीएम जो है उसकी लास्ट ईयर भी रिक्रूटमेंट आई थी और अगर आप देखोगे उसकी रिक्रूटमेंट जो है उसका अभी भी प्रोसेस चल रहा है। उसका अभी वन टू डेज पहले ही प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन अगेन हुआ था, क्योंकि पहले प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो हुआ था उसमें क्या हुआ था कि प्रॉपर एग्जाम प्रॉपर वे में कंडक्ट ही नहीं हो पाया था, जिस वजह से उस एग्जाम को पोस्टपोन करके उसको वापस प्री करके वापस उसको प्रोसीड करेंगे। तो इसका रिक्रूटमेंट अभी चल रहा है। होपफुली 2024 में भी इसकी लास्ट में जाके नवंबर दिसंबर में कुछ वैकेंसीज अगेन आ जाए, क्योंकि अगर उनको अपनी मेन पावर को लेना है तो स्लोली स्लोली वो अगर ले रहे हैं तो डेफिनेटली वो रिक्रूटमेंट वन टू ईयर में निकालते रहते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे एचपीसीएल का रिक्रूटमेंट पिछले टू थ्री ईयर से हर साल होते जा रहा है और इसमें भी वैकेंसी निकलती है। एचपीसीएल का एग्जामिनेशन अगर आप देखेंगे तो अभी रिसेंटली कंडक्ट हो रहा है, तो अगले साल भी आपका देखोगे तो लगभग सितंबर अक्टूबर के आसपास इसका रिक्रूटमेंट आके और अगले साल भी 2024 में भी चांसेस रहेंगे आपके इसके रिक्रूटमेंट को फिल होने के। इसके बाद B M L M T का रिक्रूटमेंट आपका पिछले साल भी आया था तो 2024 में भी आने के पूरे चांसेस रहेंगे। बी एल एम टी का भी पिछले साल आया था तो इस साल भी होने के चांसेस रहेंगे। ये सारे सारे जो PSU है ये विदाउट gate वाले मैं आपको बता रहा हूँ। सेल का भी आया है, अगर आपने देखा होगा सेल का एग्जाम है, R C F L M T examination है, तो ये सब जो है प्रोसेस भी आपके चल रहे हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे PSUs के और भी निकलते रहते हैं, तो जो मेजर है वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। बाकी आप लोगों को परेशान नहीं होना है, जब भी नोटिफिकेशन आएगा किसी भी पर्टिकुलर एग्जाम का तो आपको gate wallah के प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा। आप लोग अपनी प्रिपरेशन को फुल मोड में कंटिन्यू करके रखिए, जैसे ही कोई भी नोटिफिकेशन आएगा आपको यहाँ पर मिलेगा, आप लोग उसमें अप्लाई करिएगा, रिवीजन करते रहिए, डेफिनेटली आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन जरूर होगा। इसके बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे गाइस तो जैसे gate का एग्जामिनेशन होता है वैसे ही बीएआरसी, ये कुछ साइंट आपके साइंटिस्ट की पोस्ट वाले एग्जामिनेशन हैं आपके पास, तो बीएआरसी में आप जा सकते हैं। बीआरसी gate से भी लेता है, विदाउट gate भी अपना एग्जाम कंडक्ट करता है, तो इसका एग्जाम भी होगा, इसके फॉर्म भी अभी निकलेंगे कुछ टाइम में। isro का रिक्रूटमेंट आप सबको पता है गाइस कि अभी पिछले साल से स्टार्ट हुआ है, पहले दो तीन साल नहीं हुआ था। रिटर्न एग्जाम है तो 2023 वाला भी चल रहा है, उसका अगर आप देखेंगे तो सेवन जनवरी 2024 के आसपास एग्जाम है, तो 2024 में भी एंड मंथ में जाकर इसका रिक्रूटमेंट भी वापस इस साल के बच्चों को लेने के लिए जरूर आने का चांसेस रहेंगे। तो isro का एग्जामिनेशन भी आपके पास है। डीआरडीओ भी आप सबको पता है कि डीआरडीओ भी अपना एग्जाम कंडक्ट करवाता है, उसमें भी लास्ट वन टू ईयर में अगर आप देखेंगे इसकी वैकेंसीज आ रही है, तो इस बार भी 2024 में भी इसकी वैकेंसीज आने के चांसेस रहेंगे। उसके अलावा एनआईसी का एग्जाम आप सबको पता है अभी रिसेंटली कंडक्ट हुआ है दिसंबर के मंथ में ही, ट्वेल्व या थर्टीन दिसंबर को, तो अगले साल भी इसकी रिक्वायरमेंट लास्ट के फाइव सिक्स मंथ में आने के चांसेस रहेंगे। ये भी आपको ग्रुप ए साइंटिस्ट की पोस्ट देता है। ऐसे ही एनटीआरओ को आप सबको पता है कि gate क्वालिफाई मांग रहे हैं पिछले दो तीन साल के, अगर आप देखेंगे 2021, 22, 23 के स्कोर कार्ड के बेसिस पे पहले शॉर्ट लिस्ट कर रहे हैं वन बाई ट्वेंटी फाइव के रेशियो में, फिर उनका एक एग्जाम हो रहा है, रिटर्न एग्जाम हो रहा है, देन वो फाइनल सिलेक्शन ले रहे हैं। तो ये भी आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी अगले साल भी आने के चांसेस रहेंगे। इसके अलावा भी अगर आप देखेंगे गाइस बहुत सारे एई जेई के एग्जामिनेशन होते हैं डिफरेंट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस में, जैसे अगर आप देखोगे एनटीपीसी आ गया, आईओसीएल हो गया, ऐसे PSUs में भी एई जेई की वैकेंसी निकलती है और भी बहुत जगह एई जेई की वैकेंसी निकलती है। तो ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन में एई जेई की वैकेंसीज के एग्जामिनेशन भी सेपरेटली कंडक्ट होते हैं, उसमें भी आपके पास चांस रहेगा। एसएससी जेई 2024, आरआरबी जेई अगर आप देखोगे उसका भी एग्जाम इस साल होने की पूरे पूरे चांसेस है। स्टेट एई जेई के बहुत सारे स्टेट पीसीएस और स्टेट एई जेई के आपने देखा होगा डिफरेंट डिफरेंट स्टेट की वैकेंसीज भी निकलती है, तो वो भी आप फिल कर सकते हैं। एआईएटीसी का एग्जामिनेशन भी आपके लिए होने के पूरे चांसेस रहेंगे। तो गाइज ये कुछ एग्जामिनेशन है जो 2024 में ऑलमोस्ट श्योरिटी है कि ये कवर होने के चांसेस रहेंगे। हो सकता है इसमें से कुछ वन टू एग्जाम ना हो और वन टू एग्जाम कोई एक्स्ट्रा PSUs के भी आ जाए, तो सारी पॉसिबिलिटीज है। लेकिन फिर भी आपके पास इतने सारे एग्जाम की अपॉर्चुनिटी है, तो अगर मान लो किसी एक एग्जाम में आप फेल होंगे, लेकिन अगर आपने अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखा तो डेफिनेटली गाइस कहीं ना कहीं सक्सेस आपको जरूर मिलेगी। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको एक स्ट्रॉन्ग स्टूडेंट कम्युनिटी का पार्ट बनना है तो आप लोग Kuldeep sir underscore PW Telegram channel join कर सकते हैं। वहां पर क्या होगा गाइस कि कोई भी आपके करियर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट होगी, आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए, कोई भी आपको डायरेक्शन चाहिए तो डेफिनेटली आप मुझसे बात कर सकते हैं, अपने क्वेश्चंस के जवाब मुझसे ले सकते हैं। बाकी भी आपको कोई भी अगर हेल्प चाहिए तो आप वहाँ पर डिस्कस कर पाएंगे। बहुत सारे स्टडी मटेरियल, बाकी सारी चीज़ें भी आपको मिल जाती है। बहुत सारे बच्चे वहाँ प्रिपेयर करते हैं तो डेफिनेटली आपको भी एक मोटिवेशन मिलता रहता है। तो आप लोग Kuldeep sir underscore PW Telegram channel join कर लीजिएगा। बाकी आप लोगों के लिए कोई भी अपडेट, कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आएगी तो gate wallah के प्लेटफॉर्म पर आपको टाइमली बेसिस पर मिल जाएगी। फुल डेडिकेशन के साथ आगे बढ़ते रहिए और अपना जो फोकस है वो डेफिनेटली आगे बढ़ा के रखते रहिए। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इनमें से किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप पार्ट बनना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको फुल डेडिकेशन के साथ मेहनत करनी पड़ेगी। इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much, take care, see you.